एक बार फिर से आप सभी का ELEARNING में स्वागत है। आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे क्लास आठवीं की हिंदी बुक से पाठ lakh ki chudiyan. मैं कोशिश करूंगा कि इस पाठ को सरल भाषा में समझाऊं। आप सभी बच्चों से मेरी एक अपील है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं या हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इससे हमारे चैनल की ग्रोथ में मदद मिलेगी। धन्यवाद। पाठ की शुरुआत करने से पहले आइए हम लेखक के बारे में थोड़ी जानकारी प्राप्त करें। आखिरकार इस पाठ के लेखक कौन है और उनका परिचय क्या है? लेखक परिचय। नाम कामतानाथ, जन्म 22 सितंबर 1934, मृत्यु 7 दिसंबर 2012 शाम जन्मस्थान लखनऊ, उत्तर प्रदेश। कामतानाथ का जन्म 22 सितंबर 1934 को लखनऊ में हुआ था। वे हिंदी साहित्य के प्रमुख कथाकारों में से एक थे। उनकी कहानियां और उपन्यास सामाजिक यथार्थ और मानवीय संवेदनाओं को बड़ी सहजता से प्रस्तुत करते हैं। उन्होंने अपने लेखन में समाज के विभिन्न वर्गों की समस्याओं और संघर्षों को अभिव्यक्त किया। उनकी मृत्यु 7 दिसंबर 2012 को लखनऊ में हुई। कामतानाथ ने अपने लेखन के माध्यम से हिंदी साहित्य को एक नई दिशा प्रदान की और आज भी उनकी रचनाएं पाठकों के बीच लोकप्रिय हैं। पाठ की शुरुआत से पहले हम पाठ का एक छोटा सा परिचय पढ़ते हैं और जानते हैं कि आखिरकार पाठ में लेखक हमें क्या बताना चाहते हैं। lakh ki chudiyan कामतानाथ की कहानी lakh ki chudiyan शहरीकरण और औद्योगिक विकास के प्रभाव से गांव के उद्योग के समाप्त होने के दुख को चित्रित करती है। ये कहानी रिश्तों और प्यार में रचे बसे गांव के सहज संबंधों में बिखराव और सांस्कृतिक नुकसान के आर्थिक कारणों को स्पष्ट करती है। ये कहानी एक बच्चे और बदलू मामा की है जो उसे lakh ki chudiyan बना कर देता है। बच्चा इस बात से बहुत खुश होता है। समय के साथ वह बच्चा बड़ा होकर एक बार फिर गांव आता है और बदलू से मिलकर औपचारिक बातचीत करता है। उसे पता चलता है कि गांव में lakh ki chudiyan बनाने का काम लगभग खत्म हो रहा है। बदलू इस बदलाव से दुखी है, लेकिन वह अपने उसूल नहीं त्यागता। साथ ही वह अपना जीवन चलाने के लिए कई और रास्ते निकाल लेता है। इस कहानी के माध्यम से लेखक विपरीत परिस्थितियों में भी अपने उसूलों को न त्यागने की सीख देता है और बदलू को इस बात पर संतोष भी है। चलिए इस पाठ का सार पढ़ते हैं और जानते हैं कि लेखक इस पाठ के माध्यम से हमें क्या बताना चाहते हैं। इस पाठ के माध्यम से लेखक लघु उद्योग की ओर पाठकों का ध्यान आकर्षित कर रहे हैं। वे बताते हैं कि बदलते समय का प्रभाव हर वस्तु पर पड़ता है।
बदलू व्यवसाय से मनिहार है और वह अत्यंत आकर्षक चूड़ियां बनाता है। गांव की महिलाएं उसी की बनाई चूड़ियां पहनती हैं। बदलू को कांच की चूड़ियों से बहुत चिढ़ है। वह कांच की चूड़ियों की बड़ाई सुनने की भी सहन नहीं कर सकता और कभी-कभी दो बातें सुनाने से भी नहीं चूकता। शहर और गांव की महिलाओं की तुलना करते हुए वह कहता है कि शहर की महिलाओं की कलाई बहुत नाजुक होती है, इसलिए वे lakh ki chudiyan नहीं पहनती हैं। लेखक अक्सर गांव जाता है और बदलू काका से जरूर मिलता है, क्योंकि वह उसे लाख की गोलियां बनाकर देता है। लेकिन अपने पिता की तबीयत बदल जाने के कारण इस बार वह काफी दिनों बाद गांव आया है। गांव में वह कांच की चूड़ियां पहने महिलाओं को देखकर लाख की चूड़ियों की याद करता है और बदलू से मिलने उसके घर जाता है। बातचीत के दौरान बदलू उसे बताता है कि लाख की चूड़ियों का व्यवसाय मशीनी युग आने के कारण बंद हो गया है और कांच की चूड़ियों का प्रचलन बढ़ गया है। इस पाठ के माध्यम से लेखक ने बदलू के स्वभाव, उसके सीधेपन और विनम्रता को दर्शाया है। मशीनी युग से आए परिवर्तन के कारण लघु उद्योग को हुए नुकसान पर प्रकाश डाला है। अंत में लेखक यह भी मानते हैं कि कांच की चूड़ियों के आगमन से व्यवसाय को बहुत हानि हुई हो, लेकिन बदलू का व्यक्तित्व कांच की चूड़ियों की तरह नाजुक नहीं था जो सरलता से टूट जाए। बदलू की स्थिरता और दृढ़ता इस तथ्य को प्रमाणित करती है कि बदलू का स्वभाव और व्यक्तित्व मशीन के द्वारा लाए गए परिवर्तनों के प्रभाव से कहीं अधिक मजबूत और स्थिर था। तो इस पाठ का समापन यहीं होता है। हम आपसे अगली वीडियो में एक नए पाठ के साथ फिर मिलेंगे। कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और इसे अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद।